1-1-2014 को stock price थी और index था 1-1-2020 को stock price थी और index था 33 March 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब stock price थी और index था और current price है और index है यही figures चार्ट में देखते हैं अगर हमें Nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए एक, लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो, जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए Nifty के मुकाबले तीन, जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए Nifty के मुकाबले चाहर, हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share Nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 11 2014 को 1 लाग रुपए इस share में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1 जानुवरी 2020 को इस share में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 11 2014 के दिन 1 लाग रुपए Nifty 50 shares में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1 लाग 2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है share में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है second point Nifty ने जीता third point Nifty ने जीता overall share जीता यही एक लाग रुपए की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का return दिया यह share ने कितने परसंटेज का return दिया winner है आज अगर किसी को एक लाग रुपीज इन्वेस्ट करने है तो वो क्या करे यह stock में इन्वेस्ट करे निफ्टी 50 stocks में इन्वेस्ट करे या FD में इन्वेस्ट करे यह share के और निफ्टी के annualized return परसंटेज हमने देखे हैं वही return परसंटेज अगर भविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा Thank you